अमेरिकी बाजार अनिल जी आज खुलेंगे तीन दिन की छुट्टी के बाद। कुछ कंज्यूमर कॉन्फिडेंस डेटा भी उनका आने वाला है, थोड़ा होम प्राइसेस का भी डेटा आएगा, बट नॉनदलेस डाउ फ्यूचर्स और हल्की बढ़त के साथ है। नैस्डैक फ्यूचर्स पर सेंचुरी लग रही है सर, तो लग रहा है आईटी जो पिछले हफ्ते आउट परफॉर्म भी किया था, इस हफ्ते भी शायद यहाँ पर अच्छा एक्शन आपको दिखे। यूरोप में ठीक ठाक कारोबार चल रहा है, एशिया ठीक ठाक था, हमारे बाजार भी in line with global cues ही हैं, कुछ ज्यादा बड़े या ज्यादा नीचे नहीं है। क्या राय है सर आपकी?
दीप, हमारे बाहर के ठीक है ना, कोई बड़ी तेजी करने के मूड में ना कोई बड़ी कमजोरी, ऐसा भी नहीं कि टूट जाएंगे बहुत और ऐसा भी नहीं कि बढ़ जाएंगे।
यस,
तो क्या हो रहा है, क्या है आजकल हर हफ्ते एक आध एक आध दिन ऐसा होता है कि बड़ी मजबूती के साथ जो बाजार ट्रेड कर रहे होते हैं झटका लगता है। तो आजकल क्या सब अभी थोड़े अलर्ट हो गए, मतलब कब झटका लगेगा पता नहीं, तो लोगों ने ना थोड़ा हाथ खींच के रखा है।
करेक्ट,
वॉल्यूम्स कम है आज, इंटरेस्ट कम है, एक्शन कम है, न तेजी की तरफ न मंदी की तरफ। मंदी करना चाहो तो बहुत ज़्यादा होती नहीं है, तेजी करना चाहो तो वो हमेशा डर रहता है कि कहीं अचानक से एक बार दस पंद्रह मिनट में टूट ना जाए, बाद में सब ठीक हो जाएगा, लेकिन उसमें स्टॉप लॉस कहाँ जाएगा, और वही लोगों को ट्रेड करने से रोक रहा है। जहाँ तक डेटा का सवाल है, तेईस हज़ार मेक और ब्रेक लेवल है। हमने सुबह भी आपको एक आधा तेईस हज़ार के ऊपर से ही तेजी गिनी और हुई नहीं तेईस हज़ार के ऊपर के। आज भी अभी भी वही है, तेईस हज़ार के पुट पर बयासी लाख शेयर है, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, और आप उसके नीचे लगातार ट्रेड कर रहे हो, अच्छा संकेत नहीं है, यानी थोड़ी कमजोरी की तरफ रुझान ज़्यादा है। कह सकते हैं सेवेंटी परसेंट मूड वीकनेस का है, थर्टी परसेंट मजबूती का है। तेईस हज़ार के कॉल पर छियानवे लाख शेयर हैं। सो अब बचे हुए समय के लिए आपके लिए तेईस हज़ार ऊपर माउंट एवरेस्ट है, उसको पार करके ऊपर बंद हो तो ही कल आप और फ्रेश तेजी की पोजीशन के बारे में सोचिएगा, अदरवाइज जो चल रहा है चलने दीजिए। नीचे में ज़्यादा कुछ होने वाला नहीं, नीचे में बाईस आठ सौ, ऊपर में तेईस हज़ार, यही बाजार के लिए टाइम पास का लेवल रहेगा। कल का लो बाईस आठ सौ इकहत्तर है, वो अगर तोड़ेंगे तो थोड़ी कमजोरी बढ़ेगी, तब तक आप रेंज में रहकर खत्म हो जाएंगे। बैंक Nifty उनचास दो सौ पचास के आसपास, नहीं इसको उनचास हज़ार के नीचे जाना ना, उनचास पाँच सौ को तोड़ने की जल्दी है। दोनों तरफ इसका कोई खास मूड है नहीं। ये रेंजर डेटा एकदम परफेक्ट है। उनचास हज़ार के पुट पर पैंतीस लाख शेयर है, उनचास हज़ार के कॉल, उनचास पाँच सौ के कॉल्स पर अड़तीस लाख शेयर है। सो बैंक Nifty तो बिल्कुल ही कुछ नहीं करना चाह रहा। अच्छी बात है कि कमज़ोर भी नहीं होना चाहता, लेकिन मजबूत होने का भी इसका कोई इरादा नहीं है। बचा हुआ है Nifty और बैंक Nifty के बाद जिसका सवाल आपने पूछा नहीं, और वो है मिड कैप और स्मॉल कैप शेयर। सुबह तक ढेर एकदम जमकर मजबूत, दोपहर होते थे निकल गया खाया पिया। तो अभी मामला ऐसे चलेगा दीप, जब मजबूती में देने का, वीकनेस में हिम्मत हो तो लेने का, नहीं तो शांति से बैठने का, यही है।
शांति से बैठने।
इसलिए आज बड़े दिनों बाद मैंने आपको ध्यान हो, सुबह मैंने कहा कि मिड कैप स्मॉल कैप में बहुत चुनिंदा खरीदारी का मौका है, नहीं तो अभी तक हम लगातार कह रहे थे कि यूनिवर्स बढ़िया है, लेकिन थोड़ी सी यहाँ पर हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग या हाथ रोकने वाले आ रहे हैं, तो <coughs> मजे लीजिए, वेट एंड वॉच।
यस,
और मैं आज सुबह से आपको बोला था, नौ पंद्रह पे बोला, आज कुछ नहीं करने का दिन ज़्यादा है।
हम्म,
कभी कभी कुछ नहीं करना बड़ा डिसीजन होता है करने से।
जी,
ये एग्जाम की तरह कि नहीं कि नहीं एग्जाम नहीं देना बड़ा डिसीजन है एग्जाम देने से, है ना। यहाँ पर नहीं करना अपने आप में बड़ा डिसीजन, क्योंकि जब आपको रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल ना हो, मूवमेंट सही सब पकड़ में ना आ रहा हो, तो बेहतर ये कि कुछ ना करें, शांति से बैठें। ये वैसे ही मार्केट है जी।
शांति से बैठे, ठीक है, चलिए।